Hi everyone, welcome to Rk Study. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उन स्टूडेंट के बारे में जो अभी जस्ट वन मंथ हो रहे हैं उनके एडमिशन लिए, जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है। बाकी बात जो third semester and fifth semester के हैं उनका तो पहले एडमिशन हो चुका है, तो उन लोगों को थोड़ी सी प्रोसेस पता होगी, लेकिन अभी शेड्यूलिंग के बारे में उन लोगों को भी नहीं पता होगा। तो जो स्टूडेंट bteup यानी polytechnic first year, second year, third year में हो, सारे स्टूडेंट का इस वीडियो के अंदर लाभ होने वाला है। तो पूरा वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। इसमें हम काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके टॉपिक उठाए हुए हैं जो आपके डाउट रहते हैं, और अभी आने वाली जो वीडियो है उसमें काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियो आने वाली है जो कि काफ़ी आपके लिए इन्फॉर्मेशन है। और एक और सबसे अच्छी सूचना ये है कि आपकी स्किल डेवलप करने के लिए एक नए चैनल का भी निर्माण होगा जिसमें कि हम आपको जावा पढ़ा रहे होंगे। और अभी इसमें ये भी बताएंगे कि इस चैनल पे, जिस चैनल पे आप वीडियो देख रहे हैं, इस चैनल पे भी अभी क्लास जो है वो रेगुलर स्टार्ट हो जाएगी। सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे न्यू शेड्यूलिंग की, कि जो हमारा एग्ज़ाम है वो कब से स्टार्ट होने वाला है, ऐसे ऐसे करके, और आपके पास अभी कितना टाइम है, ठीक है, कितना टाइम बच गया है आपके एग्ज़ाम आते तक, और आपने कितना पढ़ा है, उससे आप एनालिटिक्स कर सकते हैं जिससे कि आपकी रिजल्ट अच्छी आ सकती है अगर आप लोग ध्यान से मेरी बातों को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। मेरा नाम है Ravindra Kumar और आपका स्वागत है Rk Study पे। सो, सबसे पहले यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट का ये comment आ रहा था कि जो एग्ज़ाम है वो कब होगा, इसकी न्यू शेड्यूलिंग क्या हो सकती है इस बार की, क्योंकि देखिए अभी जब कोविड नाइन्टीन आया था यानी 2019 में जब आया था, तो उसके बाद से जो शेड्यूलिंग है पूरा चेंज हो गया था और जो 2-3 महीने जो है एग्ज़ाम डिले चल रहा था। जैसे कि जो एग्ज़ाम दिसंबर में होने थे, ठीक है, वो एग्ज़ाम आपके जनवरी, ठीक है, या कभी-कभी तो मार्च में भी हुआ है, ठीक। तो ये शेड्यूलिंग क्या ऐसे ही रहने वाली है या चेंज होने वाली है, ध्यान से समझिएगा कि पहले क्या शेड्यूलिंग चलती थी और अब क्या चल रही है या अब क्या चलने वाली है। तो 2022 तक जो एग्ज़ाम हुए हैं, 2022 का जो एग्ज़ाम हुआ है फाइनल ईयर का, वो जुलाई में लास्ट हुआ है, जो कि जुलाई में लास्ट कभी नहीं होता था, तो जुलाई में लास्ट हुआ है। इसकी जो लास्ट होती थी वो मई के अंदर हो जाती थी, ठीक है।
लेकिन इस बार की जुलाई चली गई है तो देख सकते हैं कि कितनी डिले हो गई है। और पिछले बार जो एग्ज़ाम हुआ था वो मई में हुआ था, जो कि नहीं होना चाहिए था फिफ्थ सेमेस्टर का। तो इस बार क्या ऐसा होने वाला है? तो बिल्कुल नहीं। अब ध्यान से समझेंगे कि अब New Schedule क्या हो गया है। पहली बात कि जो स्टूडेंट इस बार एडमिशन लिए हैं फ़र्स्ट सेमेस्टर में, ठीक है, और थर्ड सेमेस्टर में एंड फिफ्थ सेमेस्टर में, इन सारे स्टूडेंट का जो शेड्यूलिंग है वो दिसंबर के शुरुआत यानी दिसंबर के फ़र्स्ट वीक से, ठीक है, फ़र्स्ट वीक से आपका जो है एग्ज़ाम का शेड्यूलिंग का पता चल जाएगा। इसका कहने मतलब है कि नवंबर में आपका शेड्यूल आ जाएगा, नवंबर में नवंबर में आपका जो है शेड्यूल आ जाएगा कि आपका एग्ज़ाम कब से कब है। लगभग दिसंबर के फ़र्स्ट वीक से एग्ज़ाम होना स्टार्ट हो जाता है और लास्ट तक यानी लास्ट दिसंबर तक एग्ज़ाम जो है कंप्लीट हो जाता है वन सेमेस्टर। मतलब जैसे अगर फ़र्स्ट सेमेस्टर में है तो फ़र्स्ट का, थर्ड सेमेस्टर में है तो थर्ड का और फिफ्थ सेमेस्टर में है तो फिफ्थ सेमेस्टर का। यानी जो भी स्टूडेंट फ़र्स्ट सेमेस्टर में है उनका लगभग एग्ज़ाम इस बार दिसंबर में होगा। पिछले बार जनवरी में भी चला गया था, फिर मार्च तक हुआ था। तो यहाँ पे इस बार से डिले नहीं होने वाला है। तो I hope कि आप सभी को आंसर यहाँ पे मिल गया होगा कि आपका जो New Scheduling में है उसमें आपका एग्ज़ाम जो है दिसंबर में होने वाला है। अब यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट का ये आ, शायद डाउट आ रहा होगा कि हमारे पास कितना टाइम है। तो अभी देख रहे हैं कि अक्टूबर चल रहा है, ठीक है, हमारे पास अक्टूबर चल रहा है तो अक्टूबर लगभग ये एंड होने वाला है, ठीक है। हमारे पास दस दिन या बारह दिन जो भी टाइम है हमारे पास, टेन डेज और ट्वेल्व डेज के लगभग हमारे पास टाइम है। तो इसके अंदर तो अभी तक आपने कुछ अगर नहीं पढ़ा है तो इसमें भी ऐसे ही पार कर लेंगे। अभी दीपावली वगैरह आ रहा है तो ऐसे ही निकल जाएगा। आपके पास ओनली वन वन मंथ आपके पास टाइम है, वो भी नवंबर का, ठीक है। तो आपको अगर इसको इस्तेमाल अच्छे से करना है तो करके आप अच्छा खासा टारगेट कर सकते हैं। इसको अच्छे से अपने दिमाग में बैठाकर अपना शेड्यूल बनाकर अब तक अपने पढ़ाई स्टार्ट नहीं किया है तो स्टार्ट कर दो। यहाँ पे कि नोट्स अवेलेबल है या नहीं है, तो नोट्स अवेलेबल जो है है। कौन कौन स्टूडेंट का नोट्स अवेलेबल है, तो जो थर्ड सेमेस्टर के सी एस के स्टूडेंट हैं एंड IT के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए नोट्स अवेलेबल है। और जो फिफ्थ सेमेस्टर के, ठीक है, फिफ्थ सेमेस्टर के जो स्टूडेंट हैं उन सभी स्टूडेंट का भी C S and I T के जो स्टूडेंट हैं उन सभी स्टूडेंट का भी यहाँ पे नोट्स अवेलेबल है, ठीक है। सारे सब्जेक्ट के नोट्स अवेलेबल है, जिनको लेना है टेलीग्राम ज्वाइन करके रख लेंगे। वहाँ पे मैं बताता हूँ कि किस तरह से आप जो है नोट्स ले सकते हैं। और जो स्टूडेंट अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यहाँ पे नाम भी लिखा गया है, इस नाम को सर्च करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा। जो भी इम्पोर्टेंट वहाँ पे नोटिस होती है, जैसे कि आपका मान लीजिए कोई जॉब से रिलेटेड हो या तो फिर कोई और bteup के तरफ से इंफॉर्मेशन हो, तो सारी इन्फॉर्मेशन चैनल पे जल्दी मिल जाती है। एग्जाम टाइम आपको फ्री अवेलेबल पीडीएफ मिलती है, तो आप उसका लाभ उठा सकते हैं। लास्ट यहाँ पे सवाल है कि क्लास कब से स्टार्ट हो रहा है इस चैनल के अंदर, तो first, third and fifth C S and I T की क्लास चलती है इस चैनल पर, तो जल्द ही स्टार्ट हो जाएगी आपकी, लगभग एक दो दिन के अंदर में आपका क्लास जो है प्रॉपरली स्टार्ट हो जाएगा। जो जो जितना बचा है वहाँ से स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो I hope कि आपकी जो कुछ डाउट है वो थोड़ा सा क्लियर हो गया होगा और अपनी पढ़ाई जो है आप अच्छे से कर सकते हैं। आपके जल्द ही जो टाइम टेबल है वो रिलीज़ किया जाएगा आपके bteup के साइट पे, तो आप लोग पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए। और जितने लोग नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करो यार। इसके बाद फिर आप लोग को और नए स्किल के लिए नए चैनल क्रिएट हो रहे हैं, तो उसमें भी आप लोग अच्छे खासे कंपनी को टारगेट करने के लिए आपके लिए मेहनत हो रही है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट जो सी एस आई टी के रहते हैं उनको सी एस आई टी जैसे वर्क नहीं मिल पाता है, तो इसके लिए स्किल की ज़रूरत होती है। तो स्किल डेवलप करने के लिए एक नया चैनल क्रिएट हो रहा है, तो वो भी आपको पता चल जाएगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो और क्लास भी रेगुलर आएगी। और अभी जो वीडियो आने वाली है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट आने वाली है, तो सारी वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए till then keep learning and keep exploring.